हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel Patel study MP में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल में 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं के महत्वपूर्ण प्रश्न और उससे संबंधित नई जानकारी अपलोड करते हैं। आज हमारा टॉपिक त्रैमासिक परीक्षा 2022 का पेपर है। दोस्तों, कौन सा विषय हिंदी का है और 10वीं का है। दोस्तों बता दें, यह त्रैमासिक परीक्षा का पेपर है दोस्तों, और इससे बाहर आपका कहीं भी नहीं फंसेगा। आप इसे फटाफट तैयार कर लीजिएगा। अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल में आपको पूरा त्रैमासिक परीक्षा का पेपर प्रोवाइड कराएंगे। आप देखते हैं त्रैमासिक परीक्षा में क्या क्या आया है। हिंदी में आपका क्या है, पहला क्या है, अपनी आत्मकथा को बता रहा है। कौन कौन बता रहा है, भोली, करुण या सच्ची या सुंदर। दूसरा क्या है, थके पंथी की पंथा में अलंकार है, कौन कौन सा है, उपमा, अनुप्रास, यमक या रूपक। तीसरा क्या है, छायावाद के प्रतिनिधि कवि कौन कौन से, जयशंकर प्रसाद, ऋतुराज या सूरदास, धर्मवीर भारती। इसमें क्या हुआ, जयशंकर प्रसाद। चौथा क्या है, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव, अद्भुत, विभत्स, रौद्र या भयानक। प्रसाद जी को कामायनी पर पारितोषिक मिला, किसमें मिला, ज्ञानपीठ में, दिनकर पारितोषिक में या मंगला पारितोषिक में, सरस्वती सम्मान है ना। आप इसे देख लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं मैं इसका आंसर भी आपको प्रोवाइड करूँ तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बता दीजिएगा, जिससे मैं आपको इसका आंसर प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और छठवां का जयशंकर प्रसाद का संग्रह नहीं है, आकाशदीप, इंद्रजाल, आंधी या साय में धूप। इसे आप ये क्या है, पहला क्या है, हमारे हरी डैश डैश में लकड़ी। दूसरा क्या है, बाल गोविंद भगत के माथे पर डैश डैश हमेशा चमकता था। तीसरा क्या है, मैं क्यों लिखता हूँ कि लेखक डैश डैश है। चौथा क्या है, रिक्त स्थान, चौपाई में प्रत्येक चरण में है डैश डैश मात्राएं होती हैं। इसमें जहाँ तक है 16 आएगा। और पांचवा क्या है, श्री गणेश करने का अर्थ है। छठवां क्या है, रस के खाली स्थान अंग हैं। अब देखते हैं आपका क्या है, तीसरा प्रश्न क्या है, सही जोड़ी बनाइए, है ना। पहला क्या है, बाल गोविंद भगत, छायावाद, मुंह में बगल में छुरी, काव्य की आत्मा, फारस, कड़वी ककड़ी। आप इसे फटाफट देख लीजिएगा, आप इस स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप इसे बना लीजिएगा।
और चौथा प्रश्न क्या है आपको बताते हैं। क्या निम्नलिखित प्रश्न के एक शब्द में उत्तर आया है दोस्तों। पहला क्या है, शिव धनुष किसने तोड़ा। दूसरा क्या है, चरण सरोज पखारन लागा में कौन सा अलंकार है। तीसरा क्या है, छात्रों का रहने का स्थान क्या कहलाता है। रीतिकाल काव्य में किस रस का सर्वाधिक उपयोग है। पांचवा क्या है, द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन है। और सना सना हाथ जोड़ी पाठक के लेखक कौन है। आप इसे का आंसर ढूंढ लीजिएगा। और पांचवा क्या है, सत्य सत्य दिया है, आत्मकथा कविता में जीवन के यथार्थ एवं अभाव की मार्मिक अभिव्यक्ति हुई है। ये क्या है, पहला क्वेश्चन है। दूसरा यहाँ से दिया है, कवि ने बादल को बालक की कल्पना की तरह कहा है। तीसरा क्या है प्रश्न, मन्नू भंडारी के पिता स्वतंत्र सोच और स्त्री पुरुष समानता के भाव रखते थे। चौथा क्या है, कंचनजंघा हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। ये सत्य सत्य में बताना है। पांचवा क्या है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव हास्य है। ये क्या होगा, जहाँ तक है तो असत्य है। राजकुमार में तत्पुरुष समास है, आप इसे देख लीजिएगा गाइड से। और छठवां क्वेश्चन क्या है, सूरदास का भाव पक्ष लिखते हुए नाम लिखिए। और अथवा में क्या दिया है, महाकवि सूरदास का साहित्य में स्थान निर्धारित कीजिए। और सातवां क्वेश्चन क्या है, गोस्वामी तुलसीदास की दो रचनाएं एवं काव्यगत विशेषताएं लिखना है। और अब अथवा देखते हैं भक्तिकाल की दो विशेषताएं। और आठवां क्या है, छायावाद की दो विशेषताएं लिखना है। अथवा में क्या है, छायावाद के दो कवि के नाम और प्रत्येक का एक एक उदाहरण रचना लिखना है। प्रश्न क्रमांक 9 में क्या है, भक्तिकाल के दो कवियों के नाम एवं प्रत्येक की एक एक रचना का नाम लिखना है। और अथवा में क्या है, रस के अंगों का नाम लिखना है, चार जो रस हैं अंग हैं रस की। दसवां क्या है प्रश्न में, छंद के कितने भेद हैं। उत्तर छंद के भेद के प्रमुख तीन, मुख्य तीन हैं, वो लिखना है आपको। और अथवा में क्या दिया, आत्मकथा और जीवनी में अंतर, या हम अपने वीडियो इसका बना चुके हैं, अगर आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इसका लिंक देख सकते हैं। और क्या है, विभव किसे कहते हैं और यह कितने प्रकार के होते हैं। उसमें अथवा क्या है, अतिशयोक्ति अलंकार की परिभाषा लिखना है दोस्तों। और 12वां प्रश्न क्या दिया है, अलंकार किसे कहते हैं। अथवा में क्या है, कविता में बादल किन किन अर्थों और संकेत करता है।
और प्रश्न 13 में क्या दिया है, हिंदी के दो प्रसिद्ध महाकाव्यों के नाम लिखना है। अथवा क्या है, कृष्ण के प्रीति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया है। और प्रश्न 14 क्या है, प्रबंध काव्य के भेद लिखना है, है ना। और अथवा में क्या है, भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा अपने शब्दों में प्रस्तुत कीजिए। ये क्या है प्रश्न क्रमांक 14। अब देखते हैं आगे 15 में क्या दिया, ठुमक चलत रामचंद्र पंक्ति में कौन सा अलंकार है। अथवा में क्या है, कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया है। प्रश्न क्रमांक 16 में क्या है, महाकाव्य एवं खंडकाव्य में 3 अंतर लिखना। हमने इसका भी वीडियो बना दिया है, आप इसका अगर वीडियो चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसका लिंक मिल जाएगा आपको। और अथवा में क्या है, प्रेम के बदले प्रेम का उत्तर लक्ष्मण ने वीर योद्धा की निम्नलिखित विशेषताएं बताइए। 17वें में क्या है, संदर्भ प्रसंग दिया है। संदर्भ प्रसंग में पहला क्या है, तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान धन्य तुम मात भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्न, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कराती है मधुपर्क। अथवा में क्या दिया है, अधो तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत स्नेह तागा तय नाहिन मन अनुरागी, पुर इन इन पात रहत जल भीतर तारस दे न दागी, ज्यों जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी, प्रीति नदी मैं पाऊँ न बोरयो दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अबला हम भोगी गुर बाटी ज्यों पागी। 18वां क्वेश्चन क्या है, ये आपको क्या है दिया, आपका पड़ोसी देर रात तक ध्वनि विस्तारक यंत्रों का प्रयोग करता है जिसकी आपके अध्ययन में व्यवधान उत्पन्न होता है। इस बात की शिकायत करने हेतु क्या लिखना है, प्रभारी पत्र। और अथवा में क्या दिया है, वार्षिक परीक्षा की तैयारी कर जानकारी देते हुए अपने माता पिताजी को पत्र लिखना है। ये क्या है आपका आवेदन पत्र और ये क्या है एक पत्र लिखना है।
और अगला क्वेश्चन क्या है, प्रश्न क्रमांक 19 में, हमारे जीवन शैली में कंप्यूटर और इंटरनेट का दखल इस कदर बढ़ता जा रहा है कि संभव है कि आने वाले समय में इंसान और कंप्यूटर इंसान बन जाएगा। कंप्यूटर विशेषज्ञ और लेखक कवि रे कुर्ज़वील ने भविष्यवाणी की है कि सन 2019 तक कंप्यूटर और इंसान में तमीज कर पाना मुश्किल हो जाएगा और सदी के अंत तक वे सार्थक एक रूप हो जाएंगे। ये आपका क्या है, ये आपका अपठित गद्यांश है दोस्तों। यार क्वेश्चन क्या क्या दिया है आप ये देख लीजिए। पहला क्या दिया है, उपयुक्त गद्यांश जिस शीर्षक लिखने के लिए इंसान के कंप्यूटर बन जाने से समाज में को क्या है। और तीसरा क्या है, उपयुक्त गद्यांश का सारांश लिखने के लिए इसमें दिया है। और अगला क्वेश्चन क्या है, 20वां क्या है, निम्नलिखित में से कोई एक अनुच्छेद लेखन कीजिए। पहला क्या दिया है, दूर के ढोल सुहावने, और दूसरा क्या है, समाज का नैतिक पतन। इनका क्या है, अनुच्छेद लेखन करना है। अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक 21 में क्या है, रचनाएं, दो रचनाएं दिया है, भावपचक साहित्य में स्थान लिखना है। किसका किसका लिखना है, कबीरदास या तुलसीदास जी का, दोनों में से किसी एक का लिखना क्या दिया, अथवा यहाँ पास लिखा कोई एक, है ना। और प्रश्न क्रमांक 22 में क्या है, निम्नलिखित दो रचनाएं भाषा शैली और साहित्य में स्थान। एक क्या है, गद्य का दिया है, गद्य खंड से क्या है, राम वृक्ष बेनीपुरी और स्वयं प्रकाश। इसमें से भी क्या लिखना है, एक लिखना है, कोई एक लिखना है। और तीसरा क्या दिया है आपका, निबंध दिया है, इसका रूपरेखा भी लिखना है। महंगाई की समस्या और समाधान, और स्वच्छ भारत अभियान या पर्यावरण प्रदूषण अथवा पर्यावरण प्रदूषण की समस्या, वही है। चौथा क्या है, नई शिक्षा नीति में शिक्षा के स्तर, ये इसमें चारों में से कोई आपको एक लिखना है दोस्तों, ये सबसे अच्छा रहेगा प्रदूषण की समस्या। दोस्तों आप बता दें, आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए। और हाँ, आपको बता दें यही रियल पेपर है, ये पूरा पूरा फंसेगा, आप इसे फटाफट तैयार कर लीजिएगा। आपको अगर इसका PDF चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इसका PDF ले लीजिएगा, है ना, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हम जो भी इसका सोल्यूशन रहेगा हम अपने टेलीग्राम चैनल में ही उसको प्रोवाइड कराते हैं।